हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एजुकेशनल इंसाइड तोस्तों अगर आप बेसिक सिक्सा परिशत के नियंत्रना धिन उत्तर प्रदेश के किसी भी परिशदी विद्याले में बत और सिक्सक सिक्सी का भाई बैन कार कर रहे हैं तो ये वीडियो ये इन्फॉर्मेशन ये और लूजना पे काम दोस्तों शुरू हो गया है इसकूल दोस्तों कैसे मर्ज होंगे उसके बाद क्या होने हैं नाना प्रकार की कया सिक्षक लगा रहे हैं आखिर जो इसकूल कलोज होंगे उन्हें पास के विद्याले में समाहित कर दिया जाएगा तो वहाँ पे कारत जो भी स्टाप हैं, जो भी सिक्षक सिक्षी का भाई बैन है, जो भी सिक्षा मित्र भाई बैन है, उन्हें किस रूप में सेवा देनी होगी, उनकी सेवा की सर्ते क्या होगी, इस सम्मंद में अभी किसी भी प्रकार का गाइडलाइन्स नहीं आया है। लेकिन इतना तो तय है कि जहां छात्रों का नमांकन कम है जहां बच्चों की संख्या कम है ऐसे स्कुलों की डिटेल्स मांगी जा रही है। वो विद्ध्याले जहां पर इस्थित हैं उनके भगल में जो सरकारी विद्ध्याले है या सरकार द्वारा मानता प्राप्त विद्ध्याले है उनकी भी सूशना मांगी जा रही सीधी सी बात है कि जो सरकारी विद्ध्याले है या सरकार द्वारा मानता प्राप्त विद्याले है वहाँ बच्चों को इंटीग्रेट किया जा सकता है बच्चों को वहाँ जोड़ा जा सकता है लेकिन जो सिक्सक सिक्सी का भाई बहन है उन्हें कहां सेवा देनी होगी उनकी क्या गाइडलाइनस और उनकी क्या विवस्था होगी इस सम्मण्द में अभी कोई सूचना दोस्तों नहीं आये हाँ बच्चों का नामांकन जहां कम है काफी कम है स्टाप वहाँ पे शिक्षामित्र सहायक सिक्षक या प्रभावारी सहायक सिक्षक या हेड़ टीचर के रूप में गरकार कर रहे हैं तो उनकी ब्यवस्था सरकार जरूर कोई नो कोई करेगी समयोजन से सम्मंदित जो भी मामला है उमानी हाई कोर्ट की लखनोग खंडपीट में अभी लंबित है अभी चीजे चल रही है वहाँ पे कुछ सम्मंद में अपना ओर्डर ना जारी कर दें कुछ भी अभी कह पाना जल्दबाजी होगी और मानी हाई कोर्ट जो भी कहता है वो तथो तरको और साच्छों के आलोग में अपने जर्जमिंट देते हैं उनमें हम अभी कुछ भी बोले की इस्ति में नहीं है और मानी हाई कोर्ट की कोई भी बात को कयास लगाना प्रेडिक्ट करना उसके विशे में पूर्व कथन करना या पहले से ही सारी चीजे कर लेना ये दोस्तों बहुत दुशकर कार है बड़ा आसान सा मामला नहीं है क्योंकि अगर सारी चीजे पहले से ही जानकारी हो जाएं तो मानी हाई कोर्ट की शरण में जाने की औशकता ही क्या है इतनी जानकारी तो सरकार के पास भी रहती है इतनी जानकारी तो जो लोग मानी हाई कोर्ट की शरण में जाते हैं पास भी रहती है लेकिन जो नए अनुशन्धान होते हैं जो नई खोजे होती हैं जो उस सम्मंध में जो लेटिस्ट कोर्ट समंधी अपडेट्स होती है उसको अधिवक्तागण ही तह कर पाते हैं और वो उनके अनुशन्धान और उनके विशे का छेत रहे उसी के उपरांद just serve decision देते हैं और जो decision आता है उसी के guidelines में उसी के compliance में सरकार काम करती है आज ये जो वीडियो हम आपके सामने प्रसूट करने जा रहे हैं उसे सिक्षकों में काफी हड़कम पमचा हुआ है क्योंकि सिक्षक इस लिस्ट को देखने के बाद उनका परेशान होना लाजमी है और ये किवल एक जन्पद की लिस्ट नहीं है कमोवेश ऐसे ही लिस्ट कई जन्पदों में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के अस्तर से जारी हुई है आईए हम आपको बताते हैं हम आपको दिखाते हैं वो तस्वीर जो वाकई आपको परेशान कर सकती है आपके चेहरे पे शिकन आ सकती है लेकिन दोस्तों गर आप चैनल पे नए हैं पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर ले बीना देर किये आते हैं बेसिक स्कूल होंगे मर्ज इस सम्मंधी जो मांगी गई सूचना है उसे आपको दिखाते हैं दोस्तों ये जनपत परतापगड का एक डाटा है आप देख पा रहे हैं जनपत परतापगड में 17 ग्रामरी छेतर में विकास खंड है एक नगरी संवर्ग है नगरी छेतर है आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तकरीबन 10 विद्याले ऐसे हैं आसपूर देऊसरा विकास खंड में जहां पे जो नामांकन है वो 40 से कम छातर संख्या का स्कूल है विद्याले में नामांकी छातर संख्या यहाँ आप देख पा रहे हैं 21, 32, 33, 34, 34, 36, 37, 38, 39 अब इसके बाद जो सूचना मांगी गई है कम छातर संख्या वाली विद्याले के आसपास विद्याले की दूरी अब कोई स्कूल जहां पे बच्चा कम आ रहा है वहाँ इन्रोल्मेंट किनी कारण से उसका कारण नहीं भी यहाँ पे बताया गया है किनी कारण से वहाँ नामांकन कम है तो उनके आस पास जो school है उनकी distance कितनी है फिर आगे column कहता है कि मानता प्रावध विद्धियालियों का UDES code यो mapping है अत्वा नहीं विद्धियालियों की distance पूछ रहा है और recognize जो school है उनका UDES code पूछ रहा है और गॉर्मेंट ने ऐसे स्कूल को मैप कर रखा या नहीं ये भी बहुत जरूरी है क्योंकि अगर कोई भी चीजे मैप नहीं है तो वो पोर्टल पे किसी भी प्रकार के सिक्षकों को इधर से उधर सरकार नहीं कर पाएगी इसलिए ऐसे स्कूलों की मैपिंग बहुत जरूरी है ऐसे दूसरा विकास खंड बाबा विलखरनाद धाम है यहां पे भी विद्यालियों की सूची है बाबा गंज है गौरा है, काला काकर है, कुंडा है लक्षमन पूर है, लाल गंज है मांधाता विकास खंड है मंगरवरा विकास खंड है नगर शेत्र में भी ऐसी स्थी है कि बच्चे वहां पे 34, 35, 35 पट्टी विकास खंड है रामपूर संगरामगल विकास खंड है सदर विकास खंड में गोपालापूर, रामनगर, कुटलिया, कुस्मी, नसीरपूर, पूरे भगवानदास, डुमनीपूर, नोबस्ता, पतुलकी, भुपिया मोपूरे तिगुनाईद, तो बबुरहा, तो ऐसे ही दोस्तों हर विकासखंड में, स्रणवाचंडी का विकासखंड सांगीपूर, सांगीपूर, शिवगड, बिहार, तो कुल मिला करके, ये अगर हम देखें, तो स्कूल चार सो एकईस निकल रहे हैं, चार सो एकईस एक जनपद में ऐसे स्कूल हैं, जहां पे पच्चो का नमांकन चालिस से भी कम है, ऐसे ही उत्तर प्रदेश में 75 जनपद हैं, तो आप लगा सकते हैं, एक जनपद में तकरीबन चार सो से पान सो की अगर संख्या आ रही है, तो 75 डिस्टिक्स में कम और ज्यादा मिला करके, हजारों ऐसे स्कूल होंगी, जिने सरकार इस योजना पे विचार कर रही है, कि आस परोस का जो स्कूल है, उन्हीं स्कूलों में इन्ह समाहित कर दिया जाए, अब उनके स्टाप को कैसे ये अन्हीं स्कूलों में विकल्प के आधार पे या किन आधारों पे उन्हें समाहित करेंगे, उससे सम्मंदी ना कोई गाइडलाइन्स है, ना कोई बाते हैं, लेकिन हजारों स्कूल बंद होने वाले हैं, ये एक अलग और ये चिंतन मन का भी विशे है, आज के लिए दोस्तों इतना है, वीडियो इंफॉर्मिशन डेटेस सब्डेट, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा है, अच्छा लगा है तो लाइक शियर और सब्सक्राइब करें, थेंक्स वर वाचिंग और लिस्निंग, दिस इज आपकास तो विस साइब आपको